दोस्तों, एक अक्टूबर 2024 कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। मतलब जैसे जैसे दिन नज़दीक आ रहा है, जितने भी इंश्योरेंस कंपनियाँ हैं, सबके हाथ पर फूलने लग गए हैं। सबके अंदर हलचलें तेज हो गई कि अब क्या होगा, क्योंकि एक अक्टूबर, जैसा कि हम सभी जानते हैं, IRDAI के मास्टर सर्कुलर के हिसाब से काम होना है, उनके नियम अनुसार काम होना है और उसमें काफ़ी सारे फेरबदल की बात की गई है, बहुत सारे फेरबदल, जिससे इंडस्ट्री के अंदर काफ़ी बड़ा इंपैक्ट आ सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों, आज की जो वीडियो है, आज की जो इन्फॉर्मेशन है, वो कहीं ना कहीं पर आपको आ, खुश कर देगी, क्योंकि दोस्तों एक अक्टूबर आने से पहले आप सभी लोगों को एक बहुत बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। ये खुशखबरी क्या है और इससे आपके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, इसी के बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो निवेदन करेंगे इन्फॉर्मेशन में आगे बढ़ने से पहले कि चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा, ताकि इस तरह की कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी अपडेट आपसे छूट ना जाए। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया और बेल आइकन को हिट कर दिया तो उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। चलिए दोस्तों इन्फॉर्मेशन चलते हैं। इन्फॉर्मेशन दोस्तों सीधे इन इन्फॉर्मेशन दोस्तों सीधे life insurance council of India की तरफ से है। अब आप सोचें ये, ये क्या है, life insurance council of India क्या है? दोस्तों जैसे IRDAI है जो इंश्योरेंस कंपनी को रेगुलेट करता है, ऐसी life insurance council of India है, ये भी सरकार की एक बॉडी है जो पॉलिसी धारक, एजेंट और कंपनियों के साथ अपना बैलेंस बनाकर रखती है, उनके जो भी मुद्दे उसको डिस्कस करती है कि कोई उनको दिक्कत तो नहीं रही काम करने में। जैसे कि हमने देखा होगा इंश्योरेंस की काफ़ी सारी एड आती है जिसमें लिखा होता है सबसे पहले लाइफ इंश्योरेंस। जो सबसे पहले लाइफ इंश्योरेंस है वो life insurance council of India का ही टैगलाइन है, उसी के माध्यम से प्रमोशन चलती है इंश्योरेंस के ऐड की। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसकी आज मीटिंग हो रही है और इस मीटिंग का जो एजेंडा है वो मास्टर सर्कुलर है और इस मीटिंग के अंदर जितने भी इंश्योरेंस कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव है, इवन LIC of India जो सबसे बड़ी रिप्रेजेंटेटिव है उसके अंदर वो सब बैठे हुए हैं और मीटिंग चल रही है। इस मीटिंग का एजेंडा है IRDAI का मास्टर सर्कुलर, जो बदलाव होने एक अक्टूबर के बाद से, जो बिजनेस जिस तरीके से चलेगा उसके ऊपर चर्चा है। और इसमें सबसे बड़ी जो, जो अहम चर्चा है वो है सरेंडर पॉलिसी को लेकर के। जो सरेंडर रूल IRDAI ने बनाया है, जो जून के अंदर बनाया था, जिसको पोस्टपोन कर दिया था अक्टूबर तक के लिए, सितंबर तक के लिए, उसके ऊपर चर्चा है। क्योंकि आप देखेंगे जो IRDAI का विजन है वो है 2047 विजन, यानी 2047 तक IRDAI कहता है, आ, कहना चाहता है या कहता है कि हमें 2047 तक सभी लोगों को, भारत के सभी लोगों को इंश्योर करना, प्रोटेक्ट करना है। तो वो तभी होगा जब सारे लोग इंश्योरेंस कराएंगे अपना, तभी हो पाएगा, और सस्ते दर पे इंश्योरेंस पॉलिसी मिलेगी तभी हो पाएगा, और सब तक हम पहुंच पाएंगे तभी हो पाएगा। मतलब उसके लिए एडवाइजर कम्युनिटी भी बड़ी होनी चाहिए, स्ट्रांग होनी चाहिए, तभी सभी लोग तक हम पहुंच पाएंगे। तो ये सारे मुद्दे हैं जो इस मीटिंग में रखे गए हैं। इस मीटिंग में अगर आपको बता दूं दोस्तों, सरेंडर पॉलिसी वाला जो मुद्दा है वो सबसे बड़ा मुद्दा है, क्योंकि यहाँ पे LIC का सबसे बड़ा कहना है कि अगर हम इस surrender value, surrender policy rule को लागू करते हैं एक अक्टूबर के बाद से, तो इंश्योरेंस के अंदर इंडस्ट्री में काफ़ी बड़ा डेंट लगने की उम्मीद हमें दिख रही है। क्योंकि इंश्योरेंस बेचने के लिए, पॉलिसी बेचने के लिए जो एजेंट की जो मेहनत होती है वो मेहनत काफ़ी महंगी होती है, मतलब कह लीजिए काफ़ी एफर्ट लगाने पड़ते हैं तब जाके पॉलिसी लेकर आता है। और पॉलिसी को इतना आसानी तरीके से सरेंडर करा दिया जाए कि एक साल के बाद सरेंडर करने पर उसको अच्छी वैल्यू मिल जाएगी, तो पॉलिसी होल्डर उसको एक दो साल से ज़्यादा चलाएगा नहीं। वो मतलब पॉलिसी लेगा और पॉलिसी एक साल बाद बंद कर देगा क्योंकि उसको नुकसान नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे जो है दोनों लोगों का नुकसान हुआ, पॉलिसी होल्डर का भी नुकसान हुआ क्योंकि उसने अपनी पॉलिसी सरेंडर कर दी तो उसका कोई भी रिस्क कवर नहीं है अब, यानी असुरक्षित हो चुका है वो। और वहीं पे एजेंट जो है, जो एडवाइजर कम्युनिटी, उसका भी बहुत बड़ा नुकसान हुआ क्योंकि उसने बहुत कॉस्ट लगा कर, बहुत मेहनत करके, बहुत टाइम और एफर्ट लगा करके पॉलिसी की है, उसको सुरक्षा प्रदान किया, लेकिन उसने एक सेकंड लगाया और पॉलिसी बंद कर दी। तो ये चीज़ें चलती रहेंगी, मतलब हम पॉलिसी करेंगे और पॉलिसी बंद होती है, हम करेंगे पॉलिसी, पॉलिसी बंद होती है। तो इससे ना देश सुरक्षित हो पाएगा, ना एडवाइजर सुरक्षित हो पाएगा, ना इंश्योरेंस इंडस्ट्री बढ़ पाएगी। तो ये कहीं ना कहीं पर एलआईसी का बहुत बड़ा कंसर्न है इस इस रूल को लेकर के कि अगर ये रूल लागू होता है तो इस तरह की दिक्कतें हमें आगे देखने को मिल सकती है और इससे इंडस्ट्री बढ़ेगी नहीं, घटेगी, और इससे लोग प्रोटेक्ट नहीं होंगे, अनप्रोटेक्ट होंगे, क्योंकि जिनको भी पता चलेगा कि पॉलिसी एक साल बाद चलाने के बाद बंद करने पे ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, तो हर एक व्यक्ति एक दो साल ही पॉलिसी चलाएगा और पॉलिसी को बंद कर देगा। तो जो गवर्नमेंट का जो विजन है, जो IRDAI का विजन है 2047, वो कभी भी यहाँ पे पूरा होता हुआ नजर नहीं आएगा। तो इसको लेकर के चर्चा चल रही है और इस चर्चे में पूरी उम्मीद की जा रही है कि एक बहुत बड़ी खुशखबरी आ सकती है कि ये वाला जो रूल है इसको पोस्टपोन किया जा सकता है, इसको होल्ड किया जा सकता है, जैसे कि जून में होल्ड किया गया था, और शायद हो सकता है मास्टर रूल के काफ़ी सारे जो अमेंडमेंट हो रहे हैं उनको भी होल्ड किया जा सकता है, उसको भी पोस्टपोन किया जा सकता है। तो इससे कहीं ना कहीं पर इंडस्ट्री को राहत मिलेगी और इन और इन पॉइंटों के ऊपर और रिवीजन किया जाएगा और शायद हो सकता है उसको फिल्टर करके दोबारा से नए तरीके से लाया जाए। तो ये अभी अपडेट चल रही है, मीटिंग चल रही है, इस मीटिंग का हम पूरा इंतजार कर रहे हैं कि जैसी मीटिंग खत्म इसका जो भी निष्कर्ष निकल के आया है उसका भी अपडेट हम आपको जल्द से जल्द देंगे। तो दोस्तों एज ए एडवाइजर कम्युनिटी हमारी पूरी जिम्मेदारी बनती है कि जो भी खबर आपसे जुड़ी हो सबसे पहले आप तक पहुंचाए, जो हमने किया। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन यहीं तक थी। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में इस इन्फॉर्मेशन दोस्तों अपने तक मत सीमित रखिएगा, अपने सारे एडवाइजर भाई को भेजिएगा ताकि उनको भी इस अपडेट के बारे में जानकारी मिल सके और वो अपनी तैयारी कर सके कि आने वाले वक्त में उनको एक बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। तो दोस्तों इस इन्फॉर्मेशन को देखने के लिए और अपना कीमती वक्त देखते हैं आप सभी लोग का तहे दिल से धन्यवाद। मिलेंगे इस, इसके अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।